गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम टू पंजाबी क्लास ऑफ प्लस टू दियर स्टुडेंट्स ए लेख लगातार वाद रही वसों अते मनुखी लापरवाही दी पंजवी वीडियो है जिस विच असी सफा 94 दे लास्ट पैरा तू लेके सफा 95 पाब लेख दे अंत तक रीडिंग करांगे पर इस तो पहला असी खोन तक कीते कम नू दोहरावांगे असी लेक लगातार वाद रही वसों अते मनुखी लापरवाही दे सफा 94 दे पहले दो पैरियां तक पढ़ चुके हां जिस तो सानु ए पर तक हुंदा है कि तरती उपर मनुखी वसों वध डायकसाइड अते मिथेन गैस दी मातरा वदन कारण तरती दा तापमान वद रहा है जिस दे नतीजे वजों तरती दे तुरियां तो बरफ बिगल रही है जिस करके दिनों दिन समुंदरा दी डूंगान वद रही है ते जमीन दा खुशक पाग कट रहा है लेक ने इस लेक रही सुचेत कीता है कि कुद्रत प्रती मनोख नू अनगहली नहीं वर्तनी चाहिए दी क्योंकि ए अनगहली मनुख की होंद लेई खत्रे दा कारण बन सकती है ते ए मनोख दे हेत्विच नहीं है लेक दे दूजे पड़ा विच लेक ने तरती दे जनम ते इस उपरे पुंगरे जीवन दे इतहास उपर चानना पाया है ते फिर लेक ने डाइनासोर, मकडी ते केकडे दी उधारन रही सपष्ट कीता है कि जद भी जीवा अते कुद्रत दे सबंदा विच उलार आउंदा है ता इस दा खाम्याजा हमेशा जीवा नो ही पुक्तना पेंदा है लेक परता करदा है कि डाइनासोर बेशक पर भावशाली जीव सी पर उसने कुद्रत नाल संतुलन काइम नहीं रख्या जिस करके आज उतरती तों अलोब है जद कि उस दे ही समकाली केकडे अते मकडी तरती ते जिऊदे हन लेक ने परता कीता है कि बेशक तरती उपर समय समय ते कई कुद्रती आफतावादा गेड गिरदा रहना है पर पिछले सौ वर्या विच जेसा आद तक मनोख ने तरती परती लापर वाही वर्त के इसनू रोड़या है उस लिहास डाल मनोख तरती ले एक संकट अते रोग बन गया है मनुखी वसों वदन कारण जिते जंगल काट रहे हन जंगली जीवन नपीड़या जा रहा है उते मौसम बदल रहे हन रुत्ताच उबाल आ रहा है वायू पर दूशन कारण जिते ओजोन दी चुनी लीरो लीर हो रही है उते अम्बरा विच जो हो रही तिजाबी वर्खा तरती उपर ले जीवन नुवी नुकसान पहुंचा रही है तो डियर स्टूडेंट्स एसी पिछले कम दी दोहराई होन असी लेक लगातार वाद रही वसों अते मनुकी ला परवाही दे सफा 94 दे लास्ट पेरा तो लेके सफा 95 पाव लेक द तक डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स दे अर्थ डिसकस करांगे पेज नंबर 94 फर्स्ट वर्ड है उपज उपज मीन्स की पैदावार नेक्स्ट है बेरडे बेरडे तो पाव की ओ बीज जो जल्दी पुंगर दे नहीं हान क्योंकि ए कीटनाश का जा रसाइना तो परवावि नहीं फल्दियां तो पाव शेति वद दियां फुल्दियां नहीं हान कदाचित बिल्कुल वी नहीं नझेक्स्ट पेरा पेरा ओन पेज नंबर 95 हादी फर्स्ट वर्ड है पालतू प्राणिया पालतू प्राणिया तो पाव ओके जो मनोख द्वारा करवेच पाले जान दे हन नेक्स्ट है निचोड के रख देन वाले जीवन नू निचोड के रख देन वाले पाव जीवन नू बरबाद जात तबा करन वाले नुकसान पहुंचोन वाले रसाई तो पाव है रचना समोना नेक्स्ट वर्ड है अनपशाते अनजान अगला शब्द है लोबी रुची पाफ लालची विचार लालची सोच अगला शब्द है जी त्रिसकार अपमान निरादर खुवार करना, तबा करना, विगाडना, बरबाद करना जानुकसान पहुंचोना नेक्स्ट शब्द है सिरलेक सिरलेक तो पाव है ना विदिया विदिया तो दार्थ है टांग जा तरीके वड्याया पाव सतिकार आगला शब्द है बिराजमान पाव की बैठा होया अनपोल अनजान अवेसला. नेक्स्ट है ले. ले तो पाव है तान. नेक्स्ट वर्ड है जी उलंगना करन वालेंदा. पाव की पांग करन वालेंदा. अगला शब्द है मृतिक सूचना. मौत दी सूचना जब मौत दा सुनी हां. पोग पाशर्दी है, खतम करशर्दी है. उलीकी होई, उलीकी होई दा अर्थ है. लिखी होई, वाच सके, पढ़ सके. नेक्स्ट वर्ड, शब्बे गम. शब ए गम उर्दू पाशदा शब्द है. शब्दा अर्थ है समुच्ची सारी. गम दा पाव है दोख. सुवाद, पाव, अनन्द जां जिन्दगी दा रास नौ वी विल स्टार्ट रीडिंग फ्रॉम 94 पीज लास्ट पैरा फेर अन दी उपजवदों ले जिडे बीज बीजे जा रही हन इहे बेरडे हन जिन्ना तों ओगाईयां जांदियां फसलां बिना रसाइन का खादां दी वर्तों दे अते बिना कीट नाशकां दे खुले शड़काओ दे फल दियां नहीं एस्तिती वद दी वसों दा पेट परन दे अनु कूल कदा चित नहीं है हन जिस पहरे विच लेकर ने बियान कीता है कि आज वद दी वसों दी पोखनों मटों ले आन दा चाड जा आन दी पैदावार वदों ले एक खास किसम दे बीज बीजे जा रहे हन जिन्ना नू बेरडे बीज क्या जान्दा है जिन्ना दे उपर कीट नाशकां ते रसाइने खादा प्रत Windows इतों तक हो चुका है जा खादा इन्हां बीज़ा जी विधों वद दि आ फोल सभे घंथ हो कीश्या जिन्ना इपन आ जिन्ना ख मॲद ओधज भैस्फिश हर भाद रहल तो बिल्कुल वी सही नहीं है, क्योंकि दानियां, दालां दुवारा, फलाँ, सबसियां दुवारा, जल्चो फडियां मच्छियां दुवारा, अटे पालतू प्रानियां दुवारा, जीवन नु निचोड के रख देन वाले, रिसाइना दे रिसाई मनुखी सरीर तक होन लग प कारण है तो लेखक ने उन्टे की बियान कीता है कि आज जो अनाज पैदा कीता जा रहा है ओ अनाज की नाज का दवाईया अते रिसाइनक खादां तो परभावित है ते जदो मनोख इना खादां अते रिसाइनक पदार्था नाल परभावित अनाज दाडां फडां ते सबज ते दुझे पासे जो जल है ओवी कैमिकल ते रिसाइने का पदार्था तो प्रभावित है ओदे विचों मच्चिया फड़के पोजन दे तौरते खानदा है ते कारविच रखे पाल तू पराणिया नो पोजन दे तौरते वर्त दा है ताँ फिर असिद्धे रूप विच मनोख दे जीवन नू बरबाद करन वाले इना रसाइना दी रसाई मनोख दे स्रीय तक हुण लग भी है पाव खाद पदार्थां दे जरीये ही मनोख आपने अंदर असिद्धे जा अपर तक रूप विच रसाईनक पदार्था नू निगल रहा है जेड़े कई अनपशाते रोगां दा रोगी मनोख आज बन रहा है उस दा इहो कारन है सो इना खादा ते इना रसाईनक तता नू अपने अंदर रसाउन लई जा अपने अंदर लैन दे कारण मनोख आज कई एहो जे रोगां दा रोगी बन रहा है जिन्ना नाल उस दी कोई जान पशान नहीं है नेक्स पहरा कुदरत नालवी मनोख अपनी लोबी रुची अनुकूल वर्तदा आ रहा है लोबी रुची अनुकूल पाव लालची सोच दे अनुसार मनोख कुदरत दे प्रती जो रवया रखदा है उस विच उस दी लोबी रुची है उस दा लालच रचया होया है जिस कुदरत ने जीवन संभव बनाया मनोख दे संसार अंदर परवेश नूं संभव बनाया अते फिर इस दे विकास नूं संभव बनाया उसे दा इसने त्रिसकार कीता सो लेख़ग इते मनोख नूं दोशी ठहरोंदा है कि मनोख इना कुदरत प्रती लालची है इना स्वार्थी है क्यों कुदरत नालवी कुदरत अनुसार नहीं विचरदा बलकि अपने लालच अनुसार विचरदा है ते ओ कुदरत जिसने इस तर्ती उपर मनोख दे जीवन नूं संभव बनाया इस तर्ती उपर मनोख दे प्रवेश लई हलात अनुकूल बनाए ते फिर मनोख दे प्रवेशतों बाद तर्ती उपर उस दे विकास वास्ते भी संभव हलात पैदा कीते अज मनोख उससे कुदरत दे प्रती अनगहली वर्त रहा है उसे कुद्रत दा निराधर कर रहा है कुद्रत नूँ खुवार करन ले इसने पांथ पांथ दिया विदिया अपनाईया जिन्ना नूँ इसने प्रगती अते विकास दा सरलेख अरपन करके वड़्यायावी लेखक ने परतक कीता है के मनोख ने अपनी रचनहार कुद्रत नूँ विगाडन ले कई विग्यानक टंग ते तरीके अपनाई हन पांथ उसने कई विग्यानक टंगा तरीके अनाल कुद्रत नूँ पलीद कीता है ते इना विज््यानक टंगा नू antisने पर गती की विकास दा ना दिता नहीं ते इस तरह ओ विदिय हैं जिन्ना में दभारा पुद्रत पली तो हो रही है परदूशी तो हो रही है मनोख उना विदिया नू विकास दा नहीं देगे सतिकार रहा है वडे रहा है कुद्रत दी जे स्टानी उपर मनुख बिराजमान है उसे नू एह कटी जा रहा है अते इस गलों अनपोल होया कटी जा रहा है कि जद एह तने नालों वक्ख होई तां ओ आप वी इस दे नाल हेठा डिग पवेगा हाँ जी इस पैरे दी रीडिंग पर तक कर दी है कि लेकग दा विचार है कि मनुख कुद्रत प्रती इना लापरवा है क्यों जेस मनुख जेस कुद्रत दी टानी उपर बिराजमान है कि जिस दिन एक कुद्रत अपने तने नालों वक होई पाव जिस दिन कुद्रत तबाह होएगी, कुद्रत खतम होएगी, उस दिन कुद्रत दे नाल नाल, प्रकृती दे नाल नाल, मनोख दी हूंद वी खतम हो जावेगी, कुद्रत दे विनाश दे नाल नाल, मनोख दा अपन विनाश्वी हो जावेगा आज मनोख कुद्रत दी ले नालों वक्री आपनी ही तान अलाब रहा है पाव कि मनोख कुद्रत दे निजमा दे अनुसार नहीं विचर रहा पाव कि कुद्रती निजमा दे नल तकर ले रहा है कुद्रती निजमा दे विरुद अपना जीवन जीव जेड़ी के कुद्रत नू सिविकार नहीं, कुद्रत दे विरुद जाना, कुद्रत दे निजमा दे उल्ट जाना, कुद्रत नू ए चीज मनजूर नहीं है। निजमा दे पालना करन वालेयां दे साथ दाता कुद्रत दिकार कर दी है, पर इना दे उलंगना करन वालेयां दा संखेप जही मृतक सूचना द्वारा ए पोग पाशर दी है। पर इस दे उल्ट जो जीव कुद्रत दे विरुद विचर दे हन, कुद्रत दी निजमा दी नू पांग कर दे हन, कुद्रत उना नू हलकी जही मौत दी सूचना दिन्दी है। ते फेर जो जीव इस सूचना नू समझ लेंदे हन, उना दा जीवन बच जन्दा है, पर बाकी जीवा दा जा प्राणियां दे जीवन दा कुद्रत पोग पाशर दी है, पाप उना नू सदा लें, खतम कर दी है। अंबराच उली की होई ए वारता, जेकर मनुख वाच सके ता, वाच लवे नहीं ता, दोनों जहां तेरी महबत में हार के, वो जा रहा है कोई शब गम गुजार के। लेखक सुचेद करता है, सावधान करता है, कि जेकर मनुख अंबराच उली की होई ये वारता पाव की, जेकर मनुख कुद्रत दे इस निजम नू जो की परतक है, पढ़ सकता है, पढ़ लवे, जान सकता है, जान लवे, समझ सकता है, ता समझ लवे ते अपने जीवन नू कुद्रद अनुसार टालवे तां उस दे लई सही है नहीं तां ओ दिन दूर नहीं जिस दर मनुक दी हालत इना सत्रा दे अनुसार हुएगी के दोनों जहां तेरी महबत में हारके वो जा रहा है कोई शबे गम गजारके पाव इस दा अर्थ ए है कि जेकर मनुक कुद्रद दे अनुसार नहीं चलदा तां उस दा जीवन उस दी हुँद खत्म हो जावेगी ते मनुक दी हालत ए हुवेगी के शबे गम गजारके पाव की सारी जिंदगी तर्थी उपर दुखा नाल रोगा नाल परी होई गुजारके ओ इस तर्थीतों कूच करेगा ते ना ओ इस लोग जोगा ते ना ही ओ पर लोग जोगा होवेगा पावस दी दोना जहाना वीचे हार होवेगी फिकी ते रोगी सोचने मनुक दे जीवन जो सुवाद तां चूस ही छड़े हन अते होण वारी आ रही इस दियां सुवासांती इते लेखक ने सुचेत कीता है के मनुक दी कुद्रत परती लालच अते लोब नाड परी होई रोगी ते फिकी सोचने मनुक दे जीवन नो इना नीरस ते फिका कर दिता है के उस दी जिवन दा सुवाद चूस शड़े है पाव खतम कर शड़े है ते जेकर होण वी मनुक सुचेत ना होया जेकर उसने कुद्रत परती अन गहली ते लापर वाही नो ना शड़े है तां फिर जीवन नो बे सुवादा होण तो बाद अगली कड़ी मनुक दे साहाँ दी होएगी पाव कुद्रत वरोध जान दा नतिजा ए होवेगा के मनुक नुक द्रत नहीं बक्षेगी ते एक ना एक दिन इस तरती तो मनुक दे साहाँ दी मनुक दी जिंदगी दे जीवन दी दा अन्त हो जावेगा सो स्टूडेंट्स इस लेख रही लेखक ने वर्तमान तरास दी दे उपर जिक दे उपर चानना पाया है कि किस तरह मनुक दी वाद रही वसों तरतीली के खतरा है ते दूजे पासे मनुक द्वारा कुद्रत प्रती वर्ती जा रही अनगहली उस दी आपनी हूंदले वी एक संकट बन चुकी है डियर स्टूडेंट्स अगली वीडियो दे विच असी इस पूरे लेखदा सार करांगे तिल देन गुडबाई